Doubtnut पर होगा अब आपके सारे Physics chemistry maths doubts का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
इस क्वेश्चन में हमें दिया गया है a diverging lens of focal length 20 centimetre and a converging mirror of focal length 10 centimeter are placed coaxially at the separation of 5 centimeter. Where should an object be placed so that a real image, real image की बात हो रही है, is formed at the object itself. ठीक है, तो देखो क्या करेंगे, सबसे पहले हमें कुछ ऐसा सिस्टम दिया गया है कि यहाँ पे एक मिरर लगाया गया है, ठीक है, कन्वर्जिंग मिरर है, इसका मतलब कॉनकेव मिरर है, ठीक है, और इस मिरर से 5 सेंटीमीटर की दूरी पे एक लेंस रखा गया है कोएक्सियली, जो है डाइवर्जिंग लेंस, यानी कि इस तरह का है, डाइवर्ज करता है रेस को, ठीक है, ओके जी। अब ये दोनों क्या है, कोएक्सियली रखे हुए, यानी कि इनकी प्रिंसिपल एक्सिस क्या है, सेम है, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, हमें बताना है कि कहां पे एक ऑब्जेक्ट को रखा जाए कि उसकी फाइनल इमेज रियल बने और उसी पे बन जाए। तो मैं मान लेता हूं भाई यहां पे एक ऑब्जेक्ट को रख दिया मैंने, ठीक है, इस ऑब्जेक्ट को रखा है मैंने एक्स डिस्टेंस दूरी पे लेंस से, ठीक है, और लेंस की जो खुद की डिस्टेंस है वो है 5 सेंटीमीटर, कहां से, मिरर से, ठीक है। तो अब क्या होगा, अब हम लिखते हैं पहले लेंस से रिफ्रैक्शन के लिए, ठीक है, रिफ्रैक्शन फ्रॉम लेंस। अब रिफ्रैक्शन करना है अगर लेंस से तो लेंस फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, वो होता है one upon V minus one upon U is equals to one upon F, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने के लिए मैं क्या करता हूँ, वन अपॉन वी लिखता हूँ, जो u कितना हो जाएगा, minus one upon F, minus one upon X हो जाएगा, तो ये बन जाएगा वन अपॉन एक्स प्लस का, क्योंकि u की वैल्यू माइनस एक्स है, ठीक है। क्या है कि जिधर जाए काम की रेज उधर पॉजिटिव, इससे रेज इधर निकलेंगी तो इसका मतलब इधर की साइड में मैं पॉजिटिव चलूंगा पोल से और इधर की साइड में नेगेटिव चलूंगा, ठीक है। इज इक्वल्स टू हो जाएगा, focal length कितनी दे रखी है लेंस की, 20, ठीक है, तो वो होती है इस डाइवर्जिंग लेंस की focal length होती है हमेशा माइनस में, ठीक है, तो ये हो जाएगी माइनस वन अपॉन ट्वेंटी, ठीक है। तो वन अपॉन वी जो होगा वो क्या बन जाएगा, minus one upon twenty minus one upon X, ठीक है। तो यहां से v की वैल्यू आपके पास निकल के आ जाएगी सीधी सीधी minus time twenty x upon twenty plus x, यही आ जाएगी, ठीक है। अब ये जो इससे बनेगी, ठीक है, इसका मतलब क्या है, ये, ये आ रही है, पहली बात तो ये जो इमेज है ये माइनस में आ रही है, यानी कि इस पोल के इधर ही बनेगी, माइनस आ रही है, इसका मतलब माइनस की सारी डिस्टेंस पोल से इधर होंगी, पॉजिटिव वाली इधर होंगी, इसका मतलब ये पोल से इधर ही बन रही है, इसकी जो, अ, इमेज बन रही है कहीं यहाँ बन रही है लेट से, ठीक है, और उसकी लोकेशन मुझे पता चल गई पोल से minus twenty x upon twenty plus x है, ठीक है। अब क्या है कि ये जो ऑब्जेक्ट, ये जो इमेज है ये इस, इस मिरर के लिए ऑब्जेक्ट का काम करेगी, ठीक है, यानी कि अब होगा रिफ्लेक्शन। तो मैं लिखूंगा Reflection from mirror. Mirror से क्या करवाएँगे अपन, रिफ्लेक्शन करवाएँगे। अब भाई जब रिफ्लेक्शन करवाना है मिरर से तो क्या लिखेंगे हम, one upon V plus one upon U is equals to one upon F होता है। मिरर फॉर्मूला और लेंस फॉर्मूला में क्या डिस्टेंस है, बस प्लस माइनस का डिस्टेंस आ जाता है, ठीक है। तो भाई u की वैल्यू कितनी हो जाएगी, देखो u की वैल्यू अगर मैं यहाँ से बात करूँ तो ये पाँच तो लेंस तक है दूरी, और उसके बाद इतनी दूरी और जो ये इमेज की दूरी है वो और, वो कितनी है twenty x upon twenty plus x, ठीक है। तो भाई u की वैल्यू कितनी आ जाएगी अपने पास, u की वैल्यू आ जाएगी माइनस में पाँच plus twenty x upon twenty plus x, ठीक है, ये हो जाएगी। तो भाई वन अपॉन वी लिखूँगा जो मैं, ठीक है, और focal length कितनी हो जाएगी इसकी, माइनस होती है कॉनकेव की, ठीक है, तो माइनस टेन सेंटीमीटर हो जाएगी, क्वेश्चन में गिवन है, ठीक है। तो अपन लिखेंगे भाई वन अपॉन वी जो होगा वो किसके बराबर होगा, minus one upon ten plus x plus twenty upon twenty five x plus hundred, ठीक है। इसको मैंने क्या कर दिया, डायरेक्ट सॉल्व करके लिख दिया। आप इसको सॉल्व करोगे तो hundred plus five x plus twenty x upon twenty plus x आएगा, तो ये बन जाएगा पच्चीस एक्स प्लस सौ बटे बीस प्लस एक्स। तो उसको उल्टा करके लिखूँगा, वन अपॉन करके लिखूँगा तो यही बन जाएगा, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं। V की वैल्यू अगर मैं यहाँ से लिखना चाहूँ इस मैथमेटिकल एक्सप्रेशन को सॉल्व करके, तो ये बन जाएगा पचास एक्स प्लस चार divided by three x minus twenty, ठीक है। देखो मैं मैथमेटिक्स पे ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहा हूँ, मैथमेटिक्स को मैं इन एक्सप्रेशंस को मैं मैथमेटिकली सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, बच्चों वाला काम है एलसीएम लेके और प्लस माइनस करना। मैं फोकस कर रहा हूँ कॉन्सेप्ट्स पे, फिजिक्स पे, जो कि आपको समझना है और जिसके थ्रू आप क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, ठीक है। अब देखो भाई ये आ गई पॉजिटिव, ये बात आ गई, क्या हो गई, ये पॉजिटिव हो गई, ठीक है। इसका मतलब यहाँ से अगर मैं माइनस कॉमन ले लूँ तो ये नेगेटिव भी बन जाएगी। तो आप किसमें अब थोड़ी दुविधा में पड़ गए कि कहाँ पे बनेगी इमेज। तो मैं क्या कर लेता हूँ, मान लेता हूँ कि लेंस और मिरर के बीच में कहीं पे इमेज बन गई है, ठीक है। लेंस और मिरर के बीच में कहीं पे इमेज बन चुकी है, ठीक है। अब ऐसा होगा तो अब ये इमेज इस लेंस के लिए क्या करेगी, ऑब्जेक्ट का काम करेगी। हमें तो अल्टीमेटली कराना क्या है, यहाँ से जो रेज निकलेंगी वो रिफ्रैक्ट होंगी, फिर रिफ्लेक्ट होंगी, फिर दोबारा रिफ्रैक्ट होंगी और इसी पॉइंट पे इसकी इमेज बन जाए। उसके लिए तीन प्रोसीजर फॉलो करने पड़ेंगे भाई, पहले रिफ्रैक्शन, फिर रिफ्लेक्शन और फिर अगेन रिफ्रैक्शन। तो रिफ्रैक्शन और रिफ्लेक्शन तो फॉलो कर लिए, अब मुझे एक बार और रिफ्रैक्शन फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसकी जो डिस्टेंस होगी, ये जो इमेज आई है, ठीक है, इसकी इस यहाँ से लेंस से डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, लेंस से डिस्टेंस हो जाएगी देखो फाइव माइनस ये डिस्टेंस, और ये डिस्टेंस तो मुझे पता है मिरर से जो डिस्टेंस आई है इमेज की, ठीक है, वो कितनी है, वो तो ये है fifty x plus four by three x minus twenty, ठीक है, ये डिस्टेंस पता है। अब इस डिस्टेंस को मैं पाँच में से घटा दूंगा तो मिरर से पता चल, सॉरी लेंस से डिस्टेंस पता चल जाएगी मुझे ऑब्जेक्ट की, ठीक है। तो लेंस के लिए जो u होगा वो कितना होगा, लेंस के लिए u हो जाएगा अपने पास में minus of five minus fifty x plus four upon three x minus twenty, ठीक है, करेक्ट है ये बात। और v क्या हो जाएगा, v हो जाएगा आपके पास प्लस एक्स, ठीक है। देखो अगर ये ऑब्जेक्ट यहाँ है, ठीक है, तो इससे काम की रेस किधर निकलेंगी, इधर निकलेंगी और इधर निकलेंगी, इधर चलूंगा तो नेगेटिव आएगा इसका मतलब, और इधर चलूंगा तो पॉजिटिव आएगा। तो इधर काम की रेज निकल रही है तो इधर पॉजिटिव, यानी कि जो ये इमेज बनानी है मुझे यहाँ से कहाँ बनानी है, उसी डिस्टेंस पे जहाँ पे रखा हुआ था स्टार्टिंग में, तो वो है लेंस के पोल से एक्स डिस्टेंस पे। और ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, ये डिस्टेंस हो जाएगी फाइव एक्स माइनस ये पूरी डिस्टेंस, और ये मैंने निकाली हुई है, और ये आएगा नेगेटिव क्योंकि इधर की तरफ नेगेटिव और इधर की तरफ पॉजिटिव इस ऑब्जेक्ट के लिए, ठीक है। तो चलिए अब इन सब चीज़ों को यूज करते हुए फॉर्मूला में रखते हैं और सॉल्व कर लेते हैं। तो again one upon v minus one upon u is equals to one upon f में रखूंगा सारा सौदा। तो यहाँ से क्या निकलेगा मेरे पास, वन अपॉन वी जो आएगा वो आएगा वन अपॉन एक्स, ठीक है, क्योंकि v की वैल्यू क्या है, प्लस एक्स है। और यहाँ से मैं लिखूंगा माइनस ऑफ, ठीक है, माइनस ऑफ माइनस आएगा u, तो इसको मैं डायरेक्टली प्लस कर देता हूँ, ठीक है। वन अपॉन यू, यू आएगा भाई हमारा पाँच माइनस पचास x plus four divided by three x minus twenty, ये आ जाएगा। और ये बराबर किसके होगा, वन अपॉन एफ के, वो है one upon minus twenty. Focal length of the lens कितनी है, minus one upon sorry minus twenty है, तो वन अपॉन एफ हो जाएगा माइनस वन अपॉन ट्वेंटी, ठीक है। तो यहाँ से जब मैं इसको सॉल्व करूंगा इस एक्सप्रेशन को, तो एक्स की मुझे वैल्यू मिल जाएगी, वो कितनी मिलेगी, सिक्सटी सेंटीमीटर। और अल्टीमेटली मुझे यही फाइंड करना था कि किस दूरी पे रखा जाए कि उसकी इमेज वहीं पे बन जाए। जब भी ऐसे कोई आपके पास सवाल आते हैं जिनमें एक लेंस और एक मिरर लगाया जाए और उसी पॉइंट पे हमेशा ऑब्जेक्ट की इमेज बन रही है जिस पॉइंट पे वो रखा हुआ है, तो आपको क्या करना है, हमेशा याद रखना है पहले लेंस से रिफ्रैक्शन, फिर रिफ्लेक्शन और फिर अगेन रिफ्रैक्शन। ये तीन प्रोसीजर फॉलो करने होंगे साइन कन्वेंशन के साथ प्रॉपरली और अच्छे से लॉजिक लगा के, तो आपका क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होगा।